स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। देखिए MP board examination start हो चुके हैं, नेक्स्ट एग्जाम आपका इंग्लिश का है। तो आज की वीडियो में अपन यही बात करेंगे कि आखिरी दिन में इंग्लिश को कैसे कवर करें, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे ऐसे होते हैं जो कि हिंदी और इंग्लिश को आखिरी में तैयार करते हैं। वैसे तो आपकी पढ़ाई हो गई होगी, आपके पास नोट्स होंगे, कंटेंट आपके पास होगा ही, पर इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आपको रिविजन कैसे करना है आखिरी दिन में एंड एग्जाम में आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि हमारा मैक्सिमम पेपर छूट जाता है। एंड आपको पता ही है हिंदी एंड इंग्लिश का जो पेपर आता है वो थोड़ा सा बड़ा आता है, इसमें राइटिंग पोर्शन ज़्यादा होता है, तो यहाँ पर पेपर छूटने के चांसेस भी होते हैं। इस कारण से मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स दूँगा जिससे कि आपका पेपर नहीं छूटेगा, पूरा पेपर आप कवर कर पाओगे। साथ में अपन ये भी देखेंगे कि हिंदी का मैक्सिमम पेपर कहाँ से आया था एंड जिन बच्चों ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, आज ही पढ़ने बैठे हैं, वो भी मैं आपको आगे जो स्ट्रेटेजी बताऊँगा उसके अकॉर्डिंग रिवीजन करेंगे, एग्जाम देंगे तो पास आराम से हो जाएँगे। तो सारी चीज़ें आपको आगे बताता हूँ, वीडियो में एंड तक बने रहिए। नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन आइकन ऑन करके रखिएगा। MP Board एग्जामिनेशन की ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मैं आपको आगे देता रहूँगा। अब देखिए ट्वेल्थ में आपके पास दो बुक होंगे इंग्लिश की एंड आपका जो क्वेश्चन पेपर आएगा वो चार सेक्शन में आएगा एंड इन चारों सेक्शन में से सिर्फ एक ही सेक्शन में आपकी इन दोनों बुक का काम है। बाकी के जो तीन सेक्शन है वो आप बिना बुक को पढ़े भी कर सकते हो, यानी कि आप समझ सकते हो कि अगर आपने बुक से पढ़ाई नहीं भी करी तब भी आप पास आराम से हो जाओगे। सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताऊँगा कि section A B C and D में क्या क्या आएगा एंड इनकी तैयारी आपको कहाँ से करनी है। साथ में जो हिंदी का पेपर आया था वो मैक्सिमम कहाँ से आया था, उसके जो ऑब्जेक्टिव आए थे वो कहाँ से पूछे गए थे। वैसे तो इंग्लिश में आपका ऑब्जेक्टिव का कोई काम है नहीं है, पर जो दिक्कत आपको हिंदी के पेपर में थी वही आपको यहाँ पर इंग्लिश के पेपर में भी हो सकती है। यहाँ पर भी आपका जो ग्रामर पोर्शन है वो उतना ज़्यादा वेटेज का नहीं आता है, पर जिन बच्चों को ग्रामर नहीं आती है उनको यहाँ पर दिक्कत हो सकती है। तो उसका भी मैं आपको ऑप्शन बताऊँगा कि कहाँ से आप इनकी पढ़ाई कर सकते हैं बिना टॉपिक समझे। एंड अगर आपको अभी तक इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर का पैटर्न नहीं पता है तो आप प्री बोर्ड के प्रैक्टिस सेट पेपर देख सकते हैं या फिर आप Mp Board के मॉडल्स पेपर देख सकते हैं, उससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन का पेपर कैसा आएगा। देखिए जिस तरह से आपको बोर्ड एग्जामिनेशन का पेपर करना है एग्जाम सेंटर पर बैठकर, उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊँगा कि आपको रिवीजन कैसे करना है, क्योंकि आपका जो पेपर आएगा वो चार सेक्शन में आएगा। काफ़ी बच्चे क्या मिस्टेक करते हैं, वो सेक्शन ए से ही पेपर की शुरुआत कर देते हैं एंड अगर आपने ये मिस्टेक करी तो आपका मैक्सिमम टाइम तो यहीं पर खराब हो जाएगा। वैसे भी ओ एम आर शीट आती है, काफ़ी बच्चों को तो इसको भरने में भी दिक्कत होती है, बीस से पच्चीस मिनट वो इसी को भरने में कंज्यूम कर देते हैं। तो आप खुद ही सोचिए इंग्लिश का आपका जो पेपर आएगा वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा आएगा, राइटिंग पोर्शन काफ़ी ज़्यादा रहेगा, तो आपके पेपर करने की स्टार्टिंग सही होनी चाहिए। एंड अगर आपने ये कर दी तो पूरे पेपर में आप कॉन्फिडेंट रहोगे, आपको ये डर नहीं रहेगा कि आपके कोई क्वेश्चन आगे छूट जाएँगे। अब देखिए स्टार्टिंग में मैं आपको सेक्शन के बारे में बता देता हूँ कि हर एक सेक्शन में क्या क्या आएगा एंड इनकी तैयारी आपको कैसे करनी है। सेक्शन ए से अगर अपन शुरुआत करें तो यहाँ पर आते हैं आपके अनसीन पैसेज। अब जब इनका नाम ही अनसीन पैसेज है तो इसका यही मीनिंग हुआ कि इनको आपने कहीं पर भी नहीं देखा होगा, ये जो आएँगे वो अननोन आएँगे। अब अनसीन पैसेज का मीनिंग यही होता है कि आपको एक अननोन सा पैराग्राफ दे दिया जाता है बड़ा सा, उसके नीचे आपको कुछ उसके क्वेश्चन दे दिए जाते हैं एंड जो क्वेश्चन के आंसर होते हैं वो उसी पैराग्राफ में ऊपर होते हैं, बस आपको ढूँढने होते हैं। तो इसका मैं आपको एक शॉर्ट तरीका बता देता हूँ।
आपके क्वेश्चन में जो भी वर्ड यूज हो रहे हैं उन्हीं वर्ड को आप कोशिश कीजिए कि ऊपर जो पैराग्राफ दिया गया है उसमें मैच करें। एंड अगर आपको क्वेश्चन से मैचिंग वर्ड्स ऊपर अनसीन पैसेज में दिख जाते हैं या फिर किसी भी सेंटेंस में दिख जाते हैं तो वही आपके क्वेश्चन का आंसर होता है। काफ़ी ज़्यादा ये आसान होते हैं। बस यहाँ पर कुछ दिक्कत आपको ऐसा क्वेश्चन में आ सकती है जहाँ पर किसी वर्ड का आपसे सिनोनियम पूछा हो, एंटोनियम पूछा हो। एंड एक और काफ़ी ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन में पूछा जाता है कि जो पैराग्राफ आपको दिया गया है उसको आपको एक टाइटल देना है। अभी आप तभी दे पाओगे जब आपको पैराग्राफ समझ में आएगा। पैराग्राफ आपको अगर हिंदी में समझ में आ रहा है तो ये आप आराम से कर दोगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। एंड बाकी मैंने आपको शॉर्टकट बता ही दिया है, आपको वर्ड मैच करके देखने हैं। क्वेश्चन के वर्ड अगर ऊपर मैच हो रहा है तो वो पूरा सेंटेंस आपका आंसर हो जाएगा। अपन बात करते हैं नेक्स्ट सेक्शन की, जो कि है बी सेक्शन। अब बी सेक्शन में पूरा राइटिंग पोर्शन आ जाता है। इसमें वो चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं जो कि आपको याद करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको फॉर्मेट पता है तो किसी भी टॉपिक पर क्वेश्चन आ जाए आप उसका आंसर कर सकते हो। जैसे कि आपकी एप्लीकेशन आ जाती है वो किसी भी टॉपिक पर आ सकती है, एडवर्टीजमेंट आ सकता है, नोटिस आ सकता है, पोस्टर आ सकते हैं, आर्टिकल आ सकते हैं, रिपोर्ट राइटिंग आ सकती है या फिर पैराग्राफ राइटिंग आ सकती है। ये कुछ क्वेश्चन होते हैं, इनका आपको करना क्या है, नेट पर सभी का एक एक बार फॉर्मेट देखना है। बाकी आप इनको अपने ओन वर्ड्स में भी बना सकते हो। अगर आपको थोड़ी बहुत भी इंग्लिश आती है तो फॉर्मेट अगर आपका सही होगा तो ये सारी चीज़ें भी आपकी पूरी सही हो जाएंगी, पूरे मार्क्स आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। एंड अगर आपको इन सभी के फॉर्मेट देखने हैं तो आप परीक्षा अध्ययन यूज़ कर सकते हैं, परीक्षा बोध यूज़ कर सकते हैं, या फिर नेट पर तो आप देख ही सकते हैं, आप टॉपर्स की पुरानी कॉपी भी देख सकते हैं। तो इस सेक्शन में भी आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, आप यहाँ पर भी अपने ओन वर्ड्स यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट सेक्शन की बात करें वो आता है सी सेक्शन। अब ये सबसे ज़्यादा आसान होता है क्योंकि दस ही नंबर का होता है, दस आपके ग्रामर के क्वेश्चन आते हैं। अब अगर आप ग्रामर के सभी टॉपिक समझने बैठोगे तो काफ़ी सारा आपका टाइम कंज्यूम हो जाएगा, क्योंकि ग्रामर में काफ़ी सारे टॉपिक से कहीं से भी यहाँ पर क्वेश्चन आ सकते हैं। तो अगर आपको इनकी प्रैक्टिस करनी है तो सबसे अच्छा ऑप्शन है आपके पास परीक्षा बोध या फिर परीक्षा अध्ययन। उसमें आप पीछे देखेंगे काफ़ी सारे इसी टाइप के क्वेश्चन दिए रहते हैं। एंड Mp Board में जो ग्रामर पोर्शन आता है बहुत ही बेसिक आता है, ऐसा नहीं आता कि इन डेप्थ आपसे ग्रामर के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ऊपर ऊपर के जो कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन होते हैं वही यहाँ पर आते हैं। पांच आपके फिलअप्स रहेंगे, पांच आपके डूएस डायरेक्टेड रहेंगे एंड ज़्यादा कोई हैवी टॉपिक नहीं आते हैं, वही आपके टेंसेज आते हैं, प्रपोजिशन आते हैं, आर्टिकल आते हैं, ये सारी चीज़ें ही आती हैं। तो इनकी प्रैक्टिस आप पुराने पेपर से कर सकते हैं, परीक्षा बोध परीक्षा अध्ययन से कर सकते हैं, क्योंकि ग्रामर के जो क्वेश्चन होते हैं वो रिपीट होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। बाकी आपको टॉपिक वाइज समझना है तो आप यूट्यूब से भी समझ सकते हैं, छोटे छोटे से टॉपिक है, दो दो तीन तीन मिनट की वीडियो में आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। अपन बात करते हैं नेक्स्ट सेक्शन की, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा वेटेज भी इसी का होता है एंड बच्चों को दिक्कत भी यहीं पर आती है, क्योंकि ये जो पोर्शन है वो है आपका टेक्स्ट बुक का, यानी कि एनसीईआरटी का। अब अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ी है, उसके चैप्टर समझे हैं, उसकी जो पोएम है वो समझ रखी है, तभी आप इसका आंसर कर पाओगे, क्योंकि इसमें भी एक पैसेज आएगा पर वो अननोन नहीं रहेगा, क्योंकि ये आपकी टेक्स्ट बुक का ही है। अगर आपने पढ़ा होगा तभी आप उसको कर पाओगे। वैसे तो अगर आपने चैप्टर समझ रखा होगा, थोड़ा सा पार्ट अगर उसका आ भी गया तब भी आप उसके आंसर मन से बना के कर सकते हो। एंड एक एक्सट्रैक्ट आपके पोएम का भी आएगा, इसमें आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि पोएम अगर आपने पढ़ी होगी तो, तो आपको समझ में आ जाएगी, क्योंकि पोएम की जो भाषा होती है वो इतनी आसानी से समझ में नहीं आती है। वहीं पर अगर आप पैराग्राफ को पढ़ोगे तो वो आपको आराम से समझ में आ जाएगा। पर ये आएंगे आपके बुक के ही, उसके नीचे आपको क्वेश्चन आंसर दिए रहेंगे।
जो पोएम आपकी बुक में दी गई हैं, जो चैप्टर आपके बुक में दिए गए हैं, जो भी ड्रामा फिक्शन जो भी है, उन सभी से यहाँ पर क्वेश्चन आंसर पूछे जाएंगे। छोटे क्वेश्चन भी रहेंगे, बड़े क्वेश्चन भी रहेंगे। तो ये तो आपको याद ही करने पड़ेंगे। आप परीक्षा बोध से याद करो, परीक्षा अध्ययन से याद करो, किसी भी गाइड से याद करो। अगर आपको आंसर याद नहीं हो रहा है, चैप्टर आपने समझ रखा है, तो आप अपने ओन वर्ड्स में भी आंसर यहाँ पर कर सकते हो। पर कंडीशन वही है कि चैप्टर के बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए एंड आपकी ग्रामर थोड़ी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो ये जो सेक्शन डी है वो भी आप आराम से कर दोगे अगर आपको आंसर याद होंगे, आपने चैप्टर समझ रखे होंगे, ओन वर्ड्स में भी आप अपने आंसर कर सकते हो। अब बात करते हैं कि पेपर में आपको कौन सा सेक्शन स्टार्टिंग में करना चाहिए जिससे कि आपका पेपर छूटे भी ना एंड आपके अंदर कॉन्फिडेंस भी आए कि हाँ इतना तो पेपर हमारा हो गया है। तो अगर आप सेक्शन सी से स्टार्ट करोगे जिसमें कि ग्रामर आती है तो दस क्वेश्चन आते हैं। दस क्वेश्चन अगर आपने स्टार्टिंग में कर दिए तो एक टेंशन तो हमारी खत्म हो जाएगी कि एक सेक्शन तो खत्म हुआ। उसके बाद आपको स्टार्ट करना है बी सेक्शन। बी सेक्शन में राइटिंग पोर्शन है। राइटिंग पोर्शन का मैंने आपको बता ही दिया, अगर आपको फॉर्मेट पता है तो आप आराम से उसको कर सकते हो। बस आपको इन सभी का एक बार फॉर्मेट देख के जाना है। उसके बाद आपको स्टार्ट करना है सेक्शन डी जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपके आते हैं क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन आंसर में भी आपको चॉइस दी जाती है, छोटे क्वेश्चन में भी रहती है, बड़े क्वेश्चन में भी रहती है। एंड जो पैसेज आएगा वो आपकी बुक से ही आएगा, जो एक्सट्रैक्ट आएगा वो भी आपकी बुक से आएगी। तो अगर आपको उन चैप्टर के बारे में थोड़ा बहुत भी पता है तो आप उनके आंसर भी आराम से कर दोगे। तो इसको आप कीजिएगा थर्ड नंबर पे। सबसे आखिरी में आपको करना है ए सेक्शन। अब ए सेक्शन में होता क्या है, अनसीन पैसेज आते हैं तो उसमें आपको ढूंढना होता है। अगर आपको पैराग्राफ समझ में नहीं आ रहा है, आप दो तीन बार पढ़ोगे तो उसमें आपका काफी ज्यादा टाइम कंज्यूम हो जाता है एंड आपका टाइम वेस्ट भी हो सकता है अगर कोई अजीब सा पैसेज आ गया तो। तो जहां पर आपको दिमाग यूज करना पड़े तो उसको आप आखिरी में कीजिए, क्योंकि जब आपका पूरा पेपर हो जाएगा तो आपको पता ही है कि अब तो दो क्वेश्चन बचे हुए हैं, इनको तो हम कहीं ना कहीं से देख दाख के कर ही देंगे। एंड आपके बुक के सभी चैप्टर्स के नाम और उनके ऑथर्स के नाम आपको पता होने चाहिए, क्योंकि डी सेक्शन में जो पैराग्राफ आता है, जो एक्सट्रैक्ट आते हैं, उसमें कई बार ऐसा भी पूछा जाता है कि ये जो पैराग्राफ है या फिर ये जो पोएम का एक्सट्रैक्ट है इसका चैप्टर का नाम बताइए या फिर इसका ऑथर का नाम बताइए, तो वो भी आप कर पाओ। तो सीक्वेंस मैंने आपको बता ही दिया, आपको स्टार्टिंग में सेक्शन सी करना है, उसके बाद बी करना है, फिर डी करना है, फिर आखिरी में आपको ए करना है। तो उम्मीद है कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। आज के वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टा पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।